नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई कि केंद्रीय कर्मचारियों को होली से पहले मिला तोहफा, सत्ताईस हज़ार रुपये बढ़ जाएगी कर्मचारियों की सैलरी, सीधे खाते में आएंगे सत्ताईस हज़ार रुपये। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि केंद्रीय कर्मचारियों के खाते में रुपए कब आएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज आती हैं उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, देश के लाखों केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनरों को होली से पहले बड़ा तोहफा मिल गया है। सरकार ने कर्मचारी की सैलरी में बम्पर इजाफा कर दिया है। मोदी कैबिनेट की बैठक में महंगाई भत्ते में इजाफे को मंजूरी दे दी गई है। इस मंजूरी के बाद में कर्मचारी की सैलरी में सत्ताईस हज़ार रुपये से भी ज़्यादा का इजाफा हो गया है। दोस्तों, ए आई सी पी I index से मिली जानकारी के मुताबिक 1 जनवरी 2023 से कर्मचारी को बढ़े हुए डीए का फायदा मिलेगा। इस समय पर कर्मचारी को 38% की दर से महंगाई भत्ता मिल रहा है, लेकिन अब इसमें 4% का इजाफा हो गया है। होली से पहले हुई कैबिनेट मीटिंग से जानकारी मिली है कि कर्मचारियों को 42% की दर से महंगाई भत्ते का फायदा मिलेगा। ए आई सी पी I I W के आधार पर ही महंगाई भत्ते की कैलकुलेशन की जाती है। दोस्तों, आपको बता दें कि अगर किसी कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये है तो उसकी सैलरी में प्रति माह सात सौ बीस रुपये का इजाफा होगा, यानी सालाना आधार पर कर्मचारियों की सैलरी में आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये की बढ़ोतरी होगी। वहीं अगर कर्मचारी की बेसिक सैलरी छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये प्रति माह है तो उनकी सैलरी में प्रति माह दो हज़ार दो सौ छिहत्तर रुपये का इजाफा होगा, यानी सालाना आधार पर सत्ताईस हज़ार तीन सौ बारह रुपये सैलरी में बढ़ोतरी होगी। दोस्तों, सूत्रों की माने तो माना जा रहा है कि पीएम मोदी होली से पहले इसका ऐलान कर सकते हैं। होली के बाद वित्त मंत्रालय इसका नोटिफिकेशन जारी करेगा। मार्च की सैलरी के साथ ही बढ़े हुए महंगाई भत्ते का भुगतान होगा। कर्मचारियों को 2 महीने का एरियर भी मिलेगा। अगर कर्मचारियों के डीए में 4% का जो इजाफा हुआ है उसके हिसाब से अगर कैलकुलेशन करते हैं तो कर्मचारियों की झोली में मोटी रकम डलेगी। दोस्तों, महंगाई भत्ता सीधा 42% पर पहुंच चुका है। जुलाई 2022 में ही सरकार ने कर्मचारियों के डीए में 4% का इजाफा किया था। डीए और डीआर में होने वाली बढ़ोतरी से लाखों केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनरों को जबरदस्त फायदा हुआ है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।